हाय फ्रेंड्स, मैं हृदय स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Bhardwaj Electrical पर। आज दोस्तों हम इस वीडियो में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का एक महत्वपूर्ण topic trade tools and hand tools से अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करने वाले हैं। तो आप किसी भी प्रकार का प्रतियोगिता परीक्षा का तैयारी कर रहे हैं, अगर आपका ट्रेड इलेक्ट्रीशियन है तो यह वीडियो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। हम टॉपिक वाइज आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप ज़रूर मेरे दिए गए टॉपिक वाइज वीडियो को देखिए और कमेंट करके हमें बताइए। वीडियो हेल्पफुल रहेगा तो लाइक और शेयर करने का काम जरूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो ज़रूर हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, तो आइए शानदार तरीका से इस टॉपिक से सभी एमसीक्यू को सॉल्व कर ही लेते हैं। तो आज का जो टॉपिक है टॉपिक नंबर दो है। इससे पहले टॉपिक वन पर हम वीडियो दे दी है, अगर आप उसे नहीं देखे होंगे तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दिए हैं या प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, आपको जो सुविधा लगे वो आप ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। ठीक है, आज का टॉपिक है टॉपिक नंबर दो और टॉपिक का नाम है trade tools and hand tools, यानी कि ट्रेड से रिलेटेड जितने भी टूल्स होते हैं उससे संबंधित इर्द गिर्द सारे एमसीक्यू होंगे। ठीक है, तो आइए शानदार तरीका से देख लेते हैं और प्रीवियस वीडियो के भांति कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट होगा उसे मैं बताते चलूँगा, हो सके तो इसे आप अपने नोट्स में जरूर शामिल कर लीजिएगा। ठीक है, आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन में क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर वन में पूछा गया चित्र में प्रदर्शित औजार का क्या नाम है, यानी कि यह जो चित्र दिखाया गया है यह किस प्रकार का टूल है। ठीक है, तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो यहाँ पर पहला का राइट ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। यह जो चित्र में दिखाया गया है स्ट्रेट स्निप का चित्र दिया गया है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा स्निप का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, धात्विक चादर को काटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और यह जो होता है हाई कार्बन स्टील का बना होता है। ध्यान रखिएगा यह दो प्रकार से होता है, पहला बेंट स्निप और दूसरा स्ट्रेट स्निप। ठीक है, तो बेंट स्निप जो होता है इसका ब्लेड हल्का तिरछा होता है, यानी कि मुड़ा होता है, जैसा कि बेंट नाम से भी प्रतीत होगा, ठीक हो रहा है। ठीक है, और इसका उपयोग हम वक्र कटिंग के लिए, बेंट का प्रयोग वक्र कटिंग के लिए और स्ट्रेट स्निप का प्रयोग हम सीधा रेखा में एक, एक दिशा में काटने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, यानी कि इसका ब्लेड जो होता है सीधा होता है। ठीक है, और पिंसर का प्रयोग लकड़ी से पिन तथा कील को निकालने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जबकि साइड कटिंग प्लायर का प्रयोग हम कम व्यास के तार या केबल को काटने या इंसुलेशन को हटाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। और साइड कटिंग प्लायर का अन्य नाम जो होता है डायगोनल कटिंग प्लायर या नीपर भी इसे कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है। फिलहाल हम पहला का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज किए। ठीक है, आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया है लकड़ी में आयताकार छिद्र बनाने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है। तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो दूसरा का राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा। लकड़ी में आयताकार होल बनाने के लिए हम जो प्रयोग करते हैं मोटाई छेनी का प्रयोग करते हैं। ध्यान रखिएगा राइट ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। लकड़ी में आयताकार यानी कि वुड माने लकड़ी होता है तो यहाँ डब्ल्यू लिख दीजिएगा, और वुड का जब हम उल्टा करेंगे तो एम हो जाएगा, ठीक है। तो एम का मतलब मोटाई छेनी का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से आप अपने से ट्रिक बना करके इसे याद कर सकते हैं। जबकि फिरमल छेनी के लिए बताए हैं जनरल पर्पज़ के लिए, तो जी एफ इसका ट्रिक होता है। एफ से यहाँ जो हो जाएगा फिरमल छेनी हो जाएगा और जी से हो जाएगा जनरल पर्पज़ के लिए। तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसे आपको याद रखने होंगे। फिलहाल हम दूसरा का राइट ऑप्शन ए के साथ चूज किए। आइए नेक्स्ट देख लेते हैं question number three. Question number three में एक चित्र दिया गया है, आपसे पूछा गया है कि यह चित्र में जो दिखाया गया है यह किस प्रकार का वाइस है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो तीसरा का राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा। यह चित्र में जो दिखाया गया है बेंच वाइस का चित्र है, ठीक है। और वाइस का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, जॉब को मजबूती से पकड़ने के लिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है। और यह जो वाइस होता है इलेक्ट्रीशियन के द्वारा भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया है हैमर के आकार का विवरण दिया जाता है, यानी कि हैमर के आकार का निर्धारण कैसे किया जाता है ये आपसे पूछा गया है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो चौथा का राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। हैमर के वजन के आधार पर इसका हम आकार का निर्धारण करते हैं, तो राइट ऑप्शन हम सी के साथ चूज करेंगे। अगर यहाँ पर वजन वाला ऑप्शन नहीं रहेगा, अगर पिन की आकार या पिन की लंबाई दिया रहेगा तो वहाँ पर उस ऑप्शन के साथ जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भार वाला अगर ऑप्शन रहता है तो फर्स्ट प्रेफरेंस इसी को हम देते हैं। तो फिलहाल हम चौथा का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज किए। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है हर्माफ्रोडाइट कैलिपर का अन्य नाम क्या है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको बताना है कि हर्माफ्रोडाइट कैलिपर का अन्य नाम क्या होता है, ठीक है। तो इसके भी चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो पांचवा का राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। इसका अन्य नाम जो होता है जेनी कैलिपर होता है। इसका एक और नाम होता है जिसको हम ऑडले कैलिपर के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसका एक पैर जो होता है, एक टांग जो होता है मुड़ा होता है, इसीलिए इसको ऑडले के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं, तो समानांतर लाइन खींचने के लिए इसका उपयोग करते हैं। आउटसाइड का प्रयोग हम किसी जॉब का बाहरी व्यास ज्ञात करने के लिए, इनसाइड का आंतरिक व्यास ज्ञात करने के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है। फिलहाल हम पांचवा का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज किया। ये नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, आपसे पूछा गया है इस औजार का क्या नाम है, यानी कि एक चित्र दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि इस औजार को हम किस नाम से जानते हैं। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो छठा का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा। विकर्ण कटिंग प्लायर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसको हम साइड कटिंग प्लायर या डायगोनल कटिंग प्लायर भी कहते हैं। इसके अलावा एक और नाम जो हम बताए थे अभी आपको ऊपर में, नीपर के नाम से भी इसे जाना जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, फिलहाल हम यहाँ पर छठा का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज करेंगे, ठीक है। और लॉन्ग नोज प्लायर का प्रयोग कहाँ करते हैं? संकीर्ण जगह पर स्क्रू को खोलने तथा कसने के लिए या वहाँ पर मजबूती से पकड़ने के लिए संकीर्ण जगह पर, ठीक है। बाकी कॉम्बिनेशन प्लायर का आप सभी लोग जानते हैं, तारों को काटने, मोड़ने, छोटी वस्तुओं को होल्ड करने के लिए ये सब कॉम्बिनेशन प्लायर का काम होता है। जबकि राउंड नोज प्लायर का उपयोग हम तार का हुक तथा लूप बनाने के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है, सभी प्लायर के बारे में आपको पता होना चाहिए किस प्लायर का कहाँ प्रयोग किया जाता है, ठीक है। फिलहाल हम छठा का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज किए। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है, स्टार हेड स्क्रू को खोलने और कसने के लिए किस टूल का उपयोग किया जाता है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो यहाँ पर सातवां का राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। स्टार प्रकार के हेड स्क्रू को खोलने तथा कसने के लिए जो टूल का प्रयोग किया जाता है उसे हम फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर के नाम से जानते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, राइट ऑप्शन यहाँ पर सतवां का सी के साथ चला जाएगा। बाकी नियॉन टेस्टर का उपयोग हम फेज की उपस्थिति को जांचने के लिए करते हैं। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया है नियॉन टेस्टर का संचालन वोल्टेज कितना होता है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो आठवां का राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा। सौ वोल्ट से ढाई सौ वोल्ट इसका संचालन वोल्टेज या कभी-कभी प्रचालन वोल्टेज भी दे देता है। तो ध्यान रखिएगा, कार्यकारी इसका वोल्टेज जो होता है सौ से ढाई सौ होता है। तो जो भी ऑप्शन आपको रहेगा इसके अकॉर्डिंग, और अधिकतम कितना तक हम चेक कर सकते हैं, तो अधिकतम पाँच सौ वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। यानी कि आपसे अप टू पूछेगा अधिकतम, तो अधिकतम के लिए पाँच सौ वाला राइट ऑप्शन डी के साथ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया प्रचलन वोल्टेज या संचालन वोल्टेज, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन ए के साथ चूज करेंगे। तो बेहद महत्वपूर्ण है और इसका उपयोग हम फेज की उपस्थिति को जांच करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। तो बेहद महत्वपूर्ण है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। आठवां का राइट ऑप्शन ए के साथ चूज। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है, बेहद आसान भी क्वेश्चन है। यहाँ पर नौ में पूछा गया है किसी तार का व्यास का निर्धारण करने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके भी चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो नौवां का राइट ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। वायर गेज का इस्तेमाल किया जाता है। वायर गेज को ही एस डब्ल्यू जी कहा जाता है, स्टैंडर्ड वायर गेज, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं किया वायर गेज ऑप्शन में दे दिया तो आपको कंफ्यूज होना है कि हाँ हाँ स्टैंडर्ड वायर गेज ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो इसी को एस डब्ल्यू जी कहा जाता है। अमेरिका जैसे देश में वहाँ पर एस डब्ल्यू जी नहीं, ये भारत देश में उपयोग किया जाता है। अमेरिका जैसे देश में ए डब्ल्यू जी का प्रयोग किया जाता है, अमेरिकन वायर गेज। तो अलग अलग देश का अलग अलग मापक वो होते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट ध्यान रखिएगा। वायर स्ट्रिपर का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो वायर स्ट्रिपर का प्रयोग हम किसी तार या केबल का इंसुलेशन उतारने के लिए करते हैं। फीलर गेज का दो पार्टों के बीच के गैप को मापने के लिए, ठीक है। ट्राई स्क्वायर का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जॉब की समतलता जांचने के लिए, ठीक है। तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो आपको ध्यान रखने होंगे कि किस टूल का कहाँ उपयोग किया जाता है।
मान लीजिए यहाँ पर आपको अगर ऑप्शन में तार का व्यास ज्ञात करना है और यहाँ पर wire gauge S W G नहीं दिया है तो और किस उपकरण का इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा वहाँ पर हम माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, बाकी आपको कमेंट करना है कि एस डब्ल्यू जी का जो आकृति होता है वो कैसा होता है। ठीक है, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका अगर राइट आंसर आपका आता है तो मैं जरूर रिप्लाई कर। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर दस में पूछा गया है लकड़ी से कील तथा पिन को निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो दसवां का राइट ऑप्शन जो है यहाँ पर डी के साथ चला जाएगा। लकड़ी से पिन तथा कील को निकालने के लिए कला हैमर का उपयोग किया जाता है और कला हैमर जो है यहाँ राइट ऑप्शन डी में है, इसलिए हम दसवां का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज किया। अगर यहाँ पर कला हैमर का ऑप्शन नहीं रहेगा तो कभी-कभी पिंसर का भी ऑप्शन आता है, जिसका उपयोग हम लकड़ी से पिन तथा कील निकालने के लिए भी इसका प्रयोग करते हैं। तो दोनों में से जरूर कोई ऑप्शन रहेगा। अगर हैमर से रहेगा तो कला हैमर और टूल से रहेगा तो पिंसर। कभी-कभी पिंसर का चित्र दे देता है और आपसे पूछता है कि यह किस प्रकार का टूल है। ठीक है, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है। तो सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है। साथ ही मैलेट का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो धात्विक चादर को सीधा करने के लिए। ठीक है, बाकी स्ट्रेट पिन हैमर का उपयोग मेटल वर्क, स्टोन वर्क और ब्लैक स्मिथ लोग इसका उपयोग करते हैं। ठीक है, तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट हैं हैमर से रिलेटेड। फिलहाल दसवां का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है कट के आधार पर रेती का प्रकार नहीं है, यानी कि आपको बताना है कि कट के आधार पर कौन सा इसमें से रेती का प्रकार नहीं है। ठीक है, तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो ग्यारह का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा। सेकेंड कट जो होता है कट के आधार पर नहीं होता है, नहीं पूछा है इसलिए यहाँ पर सी ऑप्शन होगा। बाकी single cut, double cut, rasp cut, spiral cut और सर्कुलर कट, ये चार पांच मुख्यतः होते हैं कट के आधार पर। ऐसे मुख्यतः चार ध्यान में रखिएगा, सिंगल, डबल, रास्प और स्पाइरल, ये कट के आधार पर हो गए। अगर आपसे सेकेंड कट पूछा जाएगा कि किस प्रकार के आधार पर यह फाइल होता है, तो यह फाइल जो होता है ग्रेड के आधार पर होता है, जैसे कि rough, wasted, second cut, smooth और सुपर डेड स्मूथ। तो ये ग्रेड के आधार पर सेकेंड कट होता है, ना कि कट के आधार पर। तो ये सारे महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं है होना है। ठीक है, ग्यारह का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज किया। ये नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है कोना को वर्गाकार बनाने के लिए किस छेनी का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा बारह का राइट ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। डायमंड पॉइंट चीजल का उपयोग किया जाता है कोना पर वर्गाकार करने के लिए। ठीक है, तो फिलहाल हम बारह का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज किए। आइए अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे पूछा गया है कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में प्रयुक्त होने वाला किस प्रकार का वाइस का उपयोग किया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रीशियन जो होते हैं वह किस प्रकार के वाइस मशीन का उपयोग करते हैं? तो इसके भी चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो यहाँ पर तेरह का राइट ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, बेंच वाइस का प्रयोग करते हैं। और वाइस का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो किसी भी जॉब को मजबूती से पकड़ने के लिए, और जब मजबूती से पकड़ लेंगे तो उस पर विभिन्न प्रकार के हम संक्रियाएं आसानी से कर सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर चौदह में पूछा गया है, रेती की लंबाई डॉट डॉट ली जाती है, यानी कि रेती का लंबाई का निर्धारण कैसे किया जाता है ये आपसे पूछा गया। तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो चौदह का राइट ऑप्शन जो है बी के साथ चला जाएगा। टिप से हिल तक के दूरी को हम रेती का लंबाई कहते हैं, ठीक है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पर बी के साथ चला जाएगा, इसे आप ध्यान में रखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा गया है, साधारण कार्य के लिए ट्विस्ट ड्रिल का क्लियरेंस एंगल कितना होता है? तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो पंद्रह का राइट ऑप्शन जो है सी के साथ चला जाएगा। आठ डिग्री से बारह डिग्री होता है इसका क्लियरेंस एंगल, ठीक है। किसका? जनरल जो वर्क के लिए हम ट्विस्ट ड्रिल का प्रयोग करते हैं उसका क्लियरेंस एंगल जो होता है आठ से बारह डिग्री होता है। तो ध्यान रखिएगा, राइट ऑप्शन यहाँ पर हम पंद्रह का सी के साथ चूज किए। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछा गया है, सीट धातु में छिद्र यानी कि होल बनाने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो सोलह का राइट ऑप्शन जो है डी के साथ चला जाएगा, पंच का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सोलह का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज किए। पंच का वहाँ पर प्रयोग करते हैं जहाँ पर कोई भी कार्यखंड है उस सतह पर अस्थायी मार्किंग है तो उसको अस्थायी बनाने के लिए इस टूल का प्रयोग करते हैं। जबकि स्क्राइबर का प्रयोग कहाँ करते हैं? धात्विक सतह पर लाइन खींचने के लिए। स्निप का धात्विक सतह यानी धात्विक सीट को काटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है स्निप का। इसके बारे में ऑलरेडी हम बता दिए हैं। और स्टेक का उपयोग कहाँ करते हैं? चादर का कोई आकार प्रदान करना है, जोड़ना है या मोड़ना है तो वहाँ पर इसको सपोर्ट के लिए हम स्टेक का उपयोग करते हैं। तो ये सारे महत्वपूर्ण टूल्स हैं, आपको याद रखना होगा कि किसका कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। फिलहाल हम सोलह का राइट ऑप्शन डी के साथ चूज किए। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा गया है, चित्र में दिखाया गया किस प्रकार का स्टेक है, ठीक है। तो यहाँ पर एक चित्र दिया गया है और आपको बताना है कि यह किस प्रकार का स्टेक है। तो इसके नीचे चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। पहला ऑप्शन है स्क्वायर स्टेक, ठीक है, दूसरा हैचेट, तीसरा ब्लोहर्न और चौथा बेबल एज स्क्वायर स्टेक। तो आपको तीन स्टेक का चित्र और कहाँ कहाँ उपयोग किया जाता है ये आपको पता जरूर होना चाहिए। स्क्वायर स्टेक का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो इसका हम जनरल पर्पस के लिए स्क्वायर स्टेक का प्रयोग करते हैं। हैचेट का कहाँ प्रयोग किया जाता है? जहाँ सीट मेटल में तेज मोड़ यानी कि शार्प बेंड अचानक मोड़ देना हो धात्विक सीट पर, तो वहाँ पर इसका उपयोग हैचेट का किया जाता है। जबकि यहाँ पर ब्लोहर ये जो चित्र में दिखाया गया है वो टैपिंग कोनिकल शेप में रिवेटिंग या सीमिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तीनों टाइप के स्टेक का प्रयोग कहाँ किया जाता है और किस तरह यह देखने में होता है।
इसके बारे में ज़रूर आपको याद होना चाहिए, पहचान में आना चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल हम सत्रह का राइट ऑप्शन सी के साथ चूज किए, बाकी ऑप्शन को भी आप ध्यान में रखिएगा और चित्र को भी, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है और इसका राइट आंसर किसके साथ जाएगा आपको कमेंट करके बताना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक से हम आपके लिए छोड़ देते हैं इसका राइट आंसर कमेंट करने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन को अच्छा से पढ़ करके समझा देते हैं। आपसे पूछा गया है हैंड ड्रिल का उपयोग डॉट डॉट के एम एम तक को व्यास का छिद्र करने के लिए किया जाता है, यानी कि हैंड ड्रिल का उपयोग हम कितना एम एम के व्यास को छिद्र कर सकते हैं इसका उपयोग करके, ठीक है। हैंड ड्रिल का उपयोग करके हम कितना एम एम का व्यास को छिद्र कर सकते हैं, ये आपसे पूछा गया था। चार ऑप्शन है, जो भी आपको समझ में आ रहा होगा तो क्वेश्चन नंबर डाल करके आप ज़रूर ए बी सी या डी कर दीजिएगा। मैं अगर आपका राइट आंसर आता है तो ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा गया है ट्राई स्क्वायर यानी कि गुनिया की परिशुद्धता क्या होती है, ये आपसे पूछा गया है। तो इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो उन्नीस का राइट ऑप्शन जो है बी के साथ चला जाएगा। ट्राई स्क्वायर यानी कि गुनिया की जो परिशुद्धता एक्यूरेसी जो होती है zero point zero zero two M M प्रति दस एम एम होती है। तो राइट ऑप्शन में यहाँ पर उन्नीस का राइट ऑप्शन बी के साथ चूज किए। बात हुई ट्राई स्क्वायर की, तो इसका उपयोग भी आप याद रखिएगा, इसका उपयोग हम समतलता जांचने के लिए प्रयोग करते हैं। और यह दो प्रकार के होती है, एक फिक्स ब्लेड वाला होता है और एक एडजस्टेबल ब्लेड वाला होता है। तो दो टाइप्स इसका होता है और उपयोग कहाँ होता है, इसका एक्यूरेसी क्या होता है, सारा ये आपको पता होना चाहिए। फिलहाल हम उन्नीस का राइट ऑप्शन बी के साथ चूज किया। आइए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, और यह क्वेश्चन जो है इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, ठीक। क्वेश्चन नंबर बीस में पूछा गया कि चित्र में जो दिखाया गया है यह किस प्रकार का हैमर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक आकृति दिया गया है और उसका विभिन्न पार्ट का नाम भी दिया हुआ है और आपको बताना है कि कौन सा यह हैमर है। तो इसके चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे और चार ऑप्शन में से जब राइट ऑप्शन चूज कीजिएगा तो बीस का राइट ऑप्शन जो है ए के साथ चला जाएगा। यह जो आकृति में दिखाया गया है बॉल पिन हैमर है, जैसा कि इसका ऊपर में आकृति बॉल की तरह होती है, तो इसे आप आसानी से पहचान पाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम बीस का राइट ऑप्शन बी के साथ चूज किए। तो ये आज का वीडियो था, वीडियो हेल्पफुल रहा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा। नेक्स्ट टॉपिक पर जल्द हम आपको वीडियो प्रोवाइड करेंगे, तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।